पूर्वु प्रधान मंत्री अटल वियारी वाचपाई उन आखरी राजनेताओं में से हैं जो सब के प्रिये हैं अपनी राजनेतिक विचारधारा के प्रती आगाज समर्पण के बावजूद उनके नैतिक मुल्य, उनकी सवेदर शीर्ता, और जस्मी, व्यक्तेतु धारदार वाचन शैली साथियों और प्रश्चिशकों को ही नहीं उनके विरोधियों को भी उनका मुरीद बना देती थी 93 वर्ष का लंबा और अभूदपूर्ट जीवन जीने वाली ऐसी हस्ती की बायोपिक परदे पर उतारना आसान काम नहीं है लेकिन नैशनल अवार्ड बिनर डिरेक्टर रवी जादव ने अपनी नई फिल्म मैं अटल हूं के रूप में ये कटिन चुनोती स्युकारी है फिल्म मैं अटल जी के बच्पन से लेकर प्रधान मंत्रितु काल की उपलब्धियों तक को समेटने में वे काफी हद तक काम्याब हुए हैं तो कहीं कहीं वो चूके भी हैं ये फिल्म अटल भियारी वाजपाय पंकत्रिपार्टी के बच्पन जब वे माबाप के प्यारे अटला हुआ करते थे से शुरू होकर उनके कॉलेज जीवन, RSSS से जुडाव, राजनीती में प्रवेश और उत्थान, विदेश मंत्रितु काल और फिर प्रधान मंत्री के रूप में उनके योगदान जैसे पोकरन टेस्ट, लाहोर बस यात्र कारगिल विजय जैसे महतुपूर्ण घटना क्रमों को दिखाती है। एकता कॉल के साथ प्यार भरा रिष्टा दिल को छूता है। सेकिंड हाफ में कहानी की धार तब आती होती है जब वो कभी अटल वियारी बतौर, राजनीता अपने चरम पर पहुशते हैं, मंच पर उनके भाशन फिल्म में भी रॉंक्टे खड़े करते हैं। एमरजनसी के दोरान जेल से छूटने के बाद भरी बारिश में अटल के भाशन देने वाला सीन देखते ही बनता है। और पंकत रिपार्ठी की लाजवाब एक्टिंग को है। ये फिल्म पूरी तरह से पंकत रिपार्ठी के कंधों पर है और इस भूमिका में वे अपने नाम पंकत जानी कमल की भाती खुब महके हैं। फिल्म के पहले सीन में उन्हें अटल के रूप में देखकर थोड़ा अटपिटा लगता है लेकिन फिल्म बढ़ने बढ़ने के साथ साल वे अटल बिहारी का अक्स ही हो जाते हैं। उनके अलावा प्योश मिश्रा और एकता कॉल ने भी सीधी हुई अधिकारी जो है दिख आया है आप कोई मुवी कैसे लगी कॉमन सेक्शन में अपनी राय जरू दीजेगा और इस तरह की बॉलिवुट के अम अपडेट्स के लिए जोड़ रहे हैं इंजैनियों के साथ